हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK with PK में। तो दोस्तों, आज का जो हमारा उत्तराखंड टॉप ट्वेंटी क्विज है वो है नंबर इलेवन, जो कि महत्वपूर्ण होने वाला है आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से। चाहे आपका कोई सी भी उत्तराखंड की वैकेंसी हो, उत्तराखंड जीएस जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होता है आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से। आपका चाहे पुलिस हो, आबकारी हो, फॉरेस्ट हो या परिवर्तन सिपाही हो, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी हो, कुछ भी हो, आपका उत्तराखंड की परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है ये प्रश्न। और दोस्तों, प्रश्नों का संकलन बिल्कुल उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी यूके ट्रिपल एस सी के पाठ्यक्रम के अनुसार ही किया जाता है। फालतू प्रश्न नहीं होते हैं बिल्कुल भी। महत्वपूर्ण बुकों से संकलन किया जाता है जो कि आने वाली परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। और दोस्तों, एक बात और है, आप प्रश्न नोट करते रहिए साथ के साथ, क्योंकि वीडियो देखने से भी फ़ायदा जब ही होता है अगर आप कॉपी में नोट करते हो। स्क्रीनशॉट रखने से कोई फ़ायदा नहीं होगा। और दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए, मैं एक एक पॉइंट डिस्क्राइब करता हूँ, पूरा विश्लेषण करता हूँ प्रश्नों का, उनसे आपको अच्छा समझ में आएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का क्विज। पहला प्रश्न है, कुणिंदों के अंतिम शासनकाल में उनकी राजधानी कहाँ रही? तो दोस्तों, कुणिंदों के अंतिम शासनकाल में उनकी राजधानी रही बेहट में। ये बेहट यानी उत्तर प्रदेश में एक स्थान है बेहट, वहाँ पे उनकी अंतिम काल में राजधानी रही है। और दोस्तों, कुणिंद शासनकाल क्योंकि उत्तराखंड का प्रथम राजनीतिक राजनीतिक वंश है तो इसलिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। टॉलमी के विवरण पत्र के अनुसार कुणिंद वंश की जो सीमा है बेहट क्या थी, सबसे दक्षिणी सीमा थी, यानी दक्षिण में उनका जो राज्य था वो बेहट तक फैला था। और अगर दोस्तों बात करें उत्तर की, तो उत्तर दिशा में जो उनका कार्यकाल यानी उनका राज्य फैला था वो फैला था हिमालय तक। अगर बात करें हम पश्चिम की, तो पश्चिम में जो उनका राज्य क्षेत्र फैला था वो सतलज नदी तक फैला था। बात करें हम पूर्वी की, तो दोस्तों पूर्व में उनका जो राज्य क्षेत्र था काली नदी यानी शारदा नदी तक फैला था। बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। अगला क्वेश्चन है, गार्डनर द्वारा कुमाऊं में अंग्रेजी शासनकाल की घोषणा कब की गई? तो दोस्तों आपको अब तक ईयर पता होगा, क्योंकि अब क्वेश्चन ऐसे ही बन रहे हैं विद डेट। डेट जरूर पूछ रहा है आयोग, तो इसलिए आपको डेट भी याद रखनी है। गार्डनर द्वारा कुमाऊं में अंग्रेजी शासनकाल की घोषणा कब की गई? तीन मई 1815 को।
अगला प्रश्न है दोस्तों, किस काव्य के अनुसार अजय पाल सत्यवादी एवं धर्मपरायणता में युधिष्ठिर के समान है या था? तो दोस्तों पंवार वंश बहुत ही महत्वपूर्ण है और खासकर अजय पाल, तो इसको माना गया है इसमें मानोदय काव्य में। सत्यवादी एवं धर्मपरायणता में युधिष्ठिर के समान माना गया है। अगला क्वेश्चन है, चंद वंश में सबसे अधिक समय तक किस शासक ने शासन किया? दोस्तों इसका आंसर होगा गरुड़ ज्ञानचंद। चंद वंश में सबसे अधिक समय तक शासन किया था गरुड़ ज्ञानचंद ने। और दोस्तों चंद वंश और कुमार वंश और गोरखा शासनकाल बहुत ही महत्वपूर्ण है आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से, तो आप इसी तरह फैक्ट्स फैक्ट्स नोट्स बनाते रहिए। इसका आंसर होगा गरुड़ ज्ञानचंद। और दोस्तों इन्होंने शासन किया था कुल 45 साल तक। अगला क्वेश्चन है, कुमाऊं में ब्रिटिश शासनकाल की वास्तविक नींव किस कमिश्नर ने रखी थी? तो दोस्तों आपको पता है उत्तराखंड के जो पहले गवर्नर थे, आर वी कमिश्नर थे आर वी गार्डनर, उनका जो शासनकाल था मात्र नौ माह का था। तो उस समय नई नई जो है ब्रिटिश शासनकाल की स्थापना हुई तो बहुत समय लग जाता है शासन व्यवस्था सुधारने में। और क्या हुआ था, संगौली की संधि में जो है उसके बाद बहुत ही व्यस्त थे वो संगौली की संधि के बाद। तो उन्होंने राज्य में काम तो किया लेकिन इतना नहीं किया क्योंकि उनके पास क्या समय कम था। नौ माह तक उत्तराखंड के कमिश्नर रहे। तो दोस्तों उसके बाद ट्रेल आते हैं नौ महीने बाद और उत्तराखंड में वास्तविक नींव रखते हैं ब्रिटिश शासन की। तो दोस्तों इसका आंसर होगा कमिश्नर ट्रेल ने। कुमाऊं में ब्रिटिश शासनकाल की वास्तविक नींव किसने रखी? कमिश्नर ट्रेल ने रखी। और दोस्तों अगर हम ट्रेल के कार्यकाल की बात करें, जो ऑथेंटिक कार्यकाल है वो जुलाई दो अट्ठारह सौ सत्रह से अक्टूबर अट्ठारह सौ पैंतीस होगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रहेगा आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, राज्य के प्रथम राजनीतिक बंदी मोहन सिंह मेहता को क्यों गिरफ्तार किया गया था? दोस्तों प्रश्न इसलिए महत्वपूर्ण बन जाता है क्योंकि राज्य के प्रथम राजनीतिक बंदी हैं कौन? मोहन सिंह मेहता। तो दोस्तों इनकी गिरफ्तारी का जो मुख्य कारण था वो था कुली बेगार प्रथा के विरोध में इन्होंने किया था कुछ, तो कुली बेगार प्रथा का विरोध करने के कारण इनको अरेस्ट किया गया था। ये भी प्रश्न नोट करने लायक है कि राज्य के प्रथम राजनीतिक बंदी कौन है? मोहन सिंह मेहता।
इसीलिए आपको बोलता हूँ कि आप स्क्रीनशॉट मत रखिए और पूर्ण विश्लेषण देखिए और नोट कीजिए। अगला प्रश्न है, उखीमठ नामक स्थान का नाम किसके नाम पर उखीमठ पड़ा? दोस्तों, उखीमठ जो नाम है ये बाणासुर की पुत्री उखा के नाम पर पड़ा है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रहेगा इतिहास की दृष्टि से। बाणासुर की पुत्री उखा के नाम पर क्या है? उखीमठ। अगला प्रश्न है, गोरखा शासनकाल में पहाड़ी पशु चारको, ये होगा चारको यानी पशु चारक होते हैं जो गोरखा शासनकाल में पहाड़ी पशु चारकों से लिया जाने वाला कर क्या कहलाता था? तो दोस्तों, कोई सा भी वंश हो या शासन हो, चाहे गोरखा शासनकाल हो, चंद शासनकाल हो या पंवार वंश का शासनकाल हो, जितने भी कर हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है परीक्षाओं की दृष्टि से। तो दोस्तों, पहाड़ी पशु चारकों से जो लिया लिया जाने वाला कर था वो था दोनिया कर। अगला प्रश्न है 1916 में गठित कुमाऊं संघ के अध्यक्ष कौन थे? तो दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है यहाँ पे ये संघ, कुमाऊं संघ, इसके जो अध्यक्ष थे दोस्तों वो थे पंडित गोविंद वल्लभ पंत और 1916 में कुमाऊं संघ की स्थापना हुई थी। और इसकी स्थापना का जो मुख्य उद्देश्य था, इसकी स्थापना का मुख्य मुख्य उद्देश्य था वो था मतलब वनों की समस्या, यानी उस टाइम अंग्रेजों ने परेशान कर दिया था राज्य की जनता को, तो इसलिए कुमाऊं संघ का क्या गठन हुआ था वनों की समस्या को देखते हुए। अगला प्रश्न है, पांडुकेश्वर ताम्रपत्र किस लिपि में उत्कीर्ण है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। पांडुकेश्वर ताम्रपत्र जो उत्कीर्ण है वो है सिद्ध मातृका लिपि में, बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। अगला प्रश्न है, झोड़ा नृत्य को मुनस्यारी में क्या कहा जाता है? तो दोस्तों, झोड़ा नृत्य को जो मुनस्यारी में कहा जाता है ढुसका कहा जाता है। और दोस्तों, अन्य जगह यानी अन्य जो जिले हैं हमारे पिथौरागढ़ में, पिथौरागढ़ में झोड़ा नृत्य को कहा जाता है खेल और चमोली जिले में कहा जाता है झोड़ा नृत्य को चांचरी, जो कि आप सभी को पता भी होगा तो नोट कर लीजिए आप। अगला प्रश्न होगा हमारा, हिमालय के वरदान नामक रचना किसकी है? दोस्तों, रचनाएं, पुस्तकें, पत्र पत्रिकाएं, समाचार पत्र आदि महत्वपूर्ण है परीक्षाओं की दृष्टि से, ये आपको सभी कंप्लीट करने हैं। तो हिमालय के वरदान नामक रचना किसकी है? मोहनलाल बाबुलकर की।
अगला प्रश्न है, ननौर दुर्ग, जिसे वर्तमान में गढ़ नरेश का गढ़ भी कहा जाता है। दोस्तों, गढ़ नरेश का गढ़ यानी ननौर दुर्ग कहाँ स्थित है? ये स्थित होगा आपका हरिद्वार में। किले भी बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं परीक्षाओं में। तो दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, पंवार शासनकाल में आय व्यय के मुख्य अधिकारी को क्या कहा जाता था? दोस्तों, आय व्यय यानी जो आय का यानी इनकम का और व्यय यानी खर्चे का जो अधिकारी होता होता था, मतलब जो उसका आय व्यय का लेखा जोखा रखता था, उसको कहा जाता था दीवान। बहुत ही महत्वपूर्ण रहेगा। अगला प्रश्न है, चंद शासनकाल में बारह वर्षीय युद्ध किस राजा के शासनकाल में हुआ? तो दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षाओं में आ भी चुका है। चंद शासनकाल में बारह वर्षीय युद्ध हुआ था भारती चंद के समय। और दोस्तों, नायक जाति है जो, उसकी उत्पत्ति भी इसी के शासनकाल में हुई थी, भारती चंद के बारह वर्षीय युद्ध हुआ था। अगला प्रश्न है, चंपावत में सर्वप्रथम हेनवुड महोदय द्वारा कप मार्क्स की खोज कब की गई? तो दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रहेगा पुरातात्विक दृष्टि से उत्तराखंड की। तो जो कप मार्क्स होते हैं यानी ओखली टाइप का होता है, उसकी खोज सर्वप्रथम उत्तराखंड में हेनवुड ने की थी और वो की थी चंपावत में। और कब की थी दोस्तों? ये की थी आपकी अट्ठारह सौ छप्पन में। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान रुड़की की स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों, स्थापनाएँ भी संस्थानों की बहुत ही महत्वपूर्ण है। राष्ट्रीय जल विज्ञान संस्थान रुड़की में स्थित है और इसकी स्थापना हुई थी 1979 में। अगला प्रश्न होगा दोस्तों, हरिद्वार को मायापुरी किस ग्रंथ में कहा गया है? दोस्तों, अब तक यही पढ़ा होगा कि हरिद्वार को मायापुरी कहा जाता है, लेकिन हरिद्वार को मायापुरी किस ग्रंथ में कहा गया है? आईने अकबरी में। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है, राज्य में नीलधारा पक्षी विहार कहाँ स्थित है? दोस्तों, जो नीलधारा पक्षी विहार है वो हमारा हरिद्वार में स्थित है और बहुत ही फेमस जगह है नीलधारा पक्षी विहार, जो कि परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है दोस्तों, मधुगंगा घाटी महोत्सव किस जनपद में मनाया जाता है? बहुत ही इजी प्रश्न है। मधुगंगा घाटी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? पौड़ी गढ़वाल जनपद में। और ये पाँच दिवसीय कोई कार्यक्रम होता है, महोत्सव होता है, शायद मेला भी लगता है यहाँ पे पौड़ी गढ़वाल में मधुगंगा घाटी महोत्सव।
तो दोस्तों, सभी प्रश्न आने वाली परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपकी किसी भी लेवल की उत्तराखंड में परीक्षा हो, उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आने वाली परीक्षाओं के लिए बेहतर साबित होंगे। तो दोस्तों, आपको अगर किसी भी क्वेश्चन में कोई डाउट हो या आप अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको किसी प्रश्न में कोई डाउट भी होगा तो भी आप हमें बेझिझक होकर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। Thank you friends, thank you for watching.